देखिए मुंबई स्टाइल batata vada. तो हाँ दोस्तों, गर्मा गर्म batata vada रेडी है। ठंडी के मौसम में गर्मा गर्म batata vada खाएं और इसके मज़े उठाएं। तो चलिए बनाते हैं batata vada.
नमस्ते दोस्तों, इंडियन रसोई में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं batata vada. batata vada बनाने के लिए हमने उबले हुए चार आलू लिए हैं, इसी से बनाएंगे। और ढेर सारा हमने देखिए धनिया और लहसुन, एक इंच अदरक और हमने हरी मिर्च ली है। बड़े में हम फ्लेवर डालेंगे धनिया का, तो इन सबको हम पीस लेते हैं, इनका एक पेस्ट बना लेते हैं। और देखिए हमने इसका पेस्ट बना लिया है, बिल्कुल दरदरा, ज़्यादा हमने गीला पेस्ट नहीं बनाया है। और इसे हम डालेंगे अपने बटाटे बड़े में। तो अभी हम ले लेते हैं आलू जो हमने boil करके रखे हैं, इन्हें हाथों से मसल देंगे, इनमें कोई गुठली नहीं रहने देंगे, इतना इसे मसल देंगे हम। और देखिए आलू को बिल्कुल हमने मसल लिया है, इसमें कोई गुठली नहीं है। अभी इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और जो हमने पेस्ट बना के रखे हैं उसको हम डालेंगे। ये धनिया, अदरक, लहसुन, मिर्च का पेस्ट है, इसे हम अपने आलू में डालेंगे। पेस्ट को डाल के हमें इन्हें मिक्स करना है अच्छे से। सारे पेस्ट को हम डाल देंगे। पेस्ट के साथ थोड़ा सा हम इसमें हल्दी पाउडर हाफ इंच से भी कम हमने डाला है और इन्हें मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे काला नमक, क्योंकि हमने वाइट नमक डाला है, थोड़ा सा इसमें काला नमक डाल देंगे। अब इन सबको डाल के हम मिक्स कर लेते हैं।
ध्यान रखिए कि हमने वाइट नमक डाल रखा है तो बिल्कुल थोड़ा सा काला नमक डालें, सिर्फ फ्लेवर के लिए चाहिए। अभी इन्हें हम मिक्स कर लेते हैं और इनका गोल गोल हम लड्डू बनाएंगे नींबू का आकार का। हाथों में लेंगे, इन्हें गोल गोल बनाएंगे इस तरह से और एक प्लेट में रख देंगे।
और ये देखिए सारे हमने लड्डू जैसे बना लिए हैं, ये देखिए। अब चलते हैं इसका बैटर बनाने। और बैटर बनाने के हमने एक बड़ा सा बाउल लिया है, उसमें हमने एक छन्नी रख दिया है क्योंकि बेसन को हम छानेंगे। अभी हम बेसन ले लिए आधा कटोरी, यानी 120 ग्राम हमारा बेसन है और इसे हम छान लेते हैं अच्छे से। छानने से होगा कि बेसन में अगर कोई मोटे कड़ होंगे वो सारे हमारे निकल जाएंगे और बेसन बिल्कुल हमारा प्योर हो जाएगा। और देखिए हमने बेसन को छान लिया है। अभी हमें बेसन को गाढ़ा घोल बनाना है, तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे घोल तैयार करेंगे। पतला घोल हमें नहीं बनाना है, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका घोल तैयार करेंगे। और देखिए हमने घोल को इस तरह से तैयार कर लिया है। अभी क्या करना है, इसे हम थोड़ा सा इसमें डाल देते हैं हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार इसमें हम डाल देंगे नमक, डाल के इन्हें मिक्स कर लेते हैं। इन्हें हमें बिल्कुल अच्छे से फेंटना है, करीब इन्हें हमें दो से तीन मिनट इन्हें फेंटते रहना है इसी तरह से, ताकि ये बिल्कुल फ्लॉपी सा बन जाए हमारा बैटर।
तो घोल को हमने फेंट लिया है। अब इसमें हम baking powder half tea spoon डाल देते हैं और इसे थोड़ा सा हम पानी डालेंगे एक चम्मच और इसे और फेंटेंगे। हमें सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फेंटना है।
पानी हमने इसलिए डाला कि जो हमने बेकिंग पाउडर डाला वो थोड़ा सा एक्टिव हो जाए और इस तरह से हमें इन्हें मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फटाफट से इन्हें हमें एक ही साइड में फेंटना है, दोनों तरफ से घुमा के नहीं फेंटना है, सिर्फ एक ही सर्कल बनाते हुए इन्हें हमें फेंटना है इस तरह से। और देखिए वेटर थोड़ा सा हमारा गाढ़ा है तो इसमें हम थोड़ा सा और पानी दो चम्मच डाल देते हैं और इसे हम फेंट लेते हैं। एक ही सर्कल में फेंटते रहेंगे इन्हें। हमारा बैटर रेडी हो गया है। अब चलते हैं अपना batata vada बनाने। हमने गैस पर कढ़ाई रखा है। अब इसमें हम डाल देते हैं तेल। तो देखिए हमने तेल डाल दिया। तेल हमारा हल्का सा गर्म है, इसमें हम थोड़ा सा एक ड्रॉप डाल के देख लेते हैं। और देखिए तेल हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म है। अब ले लेते हैं एक batata vada. उसे हम अपने घोल में जो हमने बेसन के घोल बना के रखे उसमें हम डिप करेंगे इस तरह से और इसे हम गर्मा गर्म तेल में डालेंगे। तो बटाटे बड़ा हम डालेंगे इस तरह से। एक बार में जितनी आ सके उतना हम इसमें एक एक करके डालेंगे। हमें ज़्यादा इकट्ठा नहीं डालेंगे, करीबन दो से तीन डाल के पहले हम इन्हें फ्राई करेंगे। और देखिए जो साइड साइड में छोटे छोटे से निकल रहे हैं ना, उन्हें भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
और इतने सारे हमने एक साथ डाल दिए हैं। इन्हें थोड़ा थोड़ा छनौटे से इस तरह से तेल को उछालेंगे ताकि ऊपर का भी अच्छे से सिक जाए। और हल्के हाथों से इन्हें पलटेंगे इस तरह से एक करके।
और देखिए सारे बटाटे बड़े को हमने पलट दिया है और इन्हें अच्छे से फ्राई करेंगे हम, ताकि इनका एक अच्छा सा हल्का गोल्डन कलर इनके ऊपर आ जाए। और ये देखिए इस तरह से हम इन्हें फ्राई करेंगे। पहले इन्हें साइड साइड से ये निकाल लेते हैं क्योंकि इसे हमने फ्राई कर लिया है। और देखिए जितने टुकड़े थे छोटे छोटे उन्हें हमने निकाल लिया है, टेढ़े मेढ़े सारे जो टुकड़े थे। अभी हमारे बड़े बिल्कुल क्लीन हो गए हैं और बिल्कुल गोल गोल से हमारे बड़े हुए हैं। देखिए batata vada अभी देखिए हमने कैसे फ्राई किया है, ये देखिए बिल्कुल इसे गोल्डन हमने होने तक फ्राई किया है। ये देखिए कितने अच्छे इसके कलर आए हैं। इस तरह से हमें अपने बटाटे बड़ा को फ्राई कर लेना है सारे को। ये batata vada हमने फ्राई कर लिया। इसी तरह से हमें सारे बटाटे बड़े फ्राई कर लेने हैं। और देखिए गर्मा गर्म हमारा batata vada रेडी हो गया। इस ठंडी में खाए गर्मा गर्म बटाटा बड़े। और हमने इसे सर्व किया है हरी चटनी के साथ। बस गर्मा गर्म बटाटे बड़े का इस ठंडी मज़ा उठाएं। दोस्तों अगर batata vada का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।